हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel Stock Market Updates में। जो भी साथी हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। जैसा दोस्तों आप सभी को पता है, हमने एक पेनी स्टॉक्स की सीरीज स्टार्ट की हुई है और इसमें मैं आपके लिए ऐसे पेनी स्टॉक्स लेकर आता हूं जो कि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग हैं, जो कंपनियां प्रॉफिट में चल रही हैं और जिन पर ना मात्र का और जो बिल्कुल डेब्ट फ्री कंपनीज हैं, ऐसी पेनी स्टॉक्स मैं आप सभी के सामने लेकर आ रहा हूं। और ये जो पेनी स्टॉक्स हैं ये इन फ्यूचर मल्टी बैगर जो हमें रिटर्न्स हैं वो दे सकते हैं। चलिए हम अपनी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज एक और ऐसे ही पेनी स्टॉक के बारे में डिस्कस करते हैं जिसका नाम है gold line international limited company. तो दोस्तों ये जो गोल्ड लाइन इंटरनेशनल कंपनी है ये सिर्फ चौवन पैसे का शेयर है। अगर मैं इसकी आज की परफॉर्मेंस की बात करूं तो आज आप देख सकते हैं आज भी स्टॉक में अपर सर्किट देखने को मिला है। पिछले पाँच दिन की बात करूं तो पाँच दिन में साढ़े सत्रह परसेंट के आसपास के रिटर्न्स हैं। कंपनी लगातार अपर सर्किट में चल रही है। एक महीने की बात करूं तो एक महीने में आप देख सकते हैं अस्सी परसेंट के रिटर्न कंपनी ने अपने निवेशकों को दिए हैं। छः महीने में देख सकते हैं पैसा डबल हो चुका है, मीन्स सत्ताईस पैसे का शेयर चौवन पैसे का हो चुका है। तो चलिए हम इसके सबसे पहले फाइनेंशियल्स में आपको दिखाता हूं कि ये जो कंपनी है ये इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी सर्विस प्रोवाइड करवाती है। ये इसके मार्केट कैप की बात करूं तो 28.1 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। और मैं आपको बता देना चाहता हूं ये कंपनी एनएसई पर लिस्टेड नहीं है, ये कंपनी आपको बीएसई पर ही मिलेगी। 52 वीक हाई 0.59 उसके बिल्कुल आसपास ये कंपनी ट्रेड कर रही है। स्टॉक पीई 563 है, return on equity 0.09, face value company का 1 है। अब जो पॉजिटिव फैक्टर्स क्या है कंपनी के आप देख सकते हैं। कंपनी इज ऑलमोस्ट डेब्ट फ्री, ये सबसे पॉजिटिव फैक्टर है। स्टॉक ट्रेड कर रहा है at its 0.53 times its book value. अब हम देख लेते हैं जो कंपनी है, जो हम मेन चीज़ें प्रॉफिट और लॉस हम चेक करते हैं वो सबसे ज़रूरी होता है। मार्च 17, अगर मैं पिछले 4-5 साल की बात करूं तो आप देख सकते हैं मार्च 17 में 0.07 करोड़ का प्रॉफिट था, देन 0.04 करोड़, 0.03 करोड़, मार्च 20 0.02 करोड़ और अभी 0.05 करोड़। मीन्स कंपनी के जो प्रॉफिट है वो जनरेट कंपनी कर रही है। सेल्स आप देख सकते हैं मार्च 18 में 0.53 करोड़ की सेल्स थी, जो मार्च 19 में बढ़कर 0.95 हुई, मार्च 20 में बढ़कर 1.24 हुई और अभी 0.71 है। तो मीन्स कंपनी का जो प्रॉफिट और लॉस है वो ओके ओके ही हमें नज़र आ रहा है। देखिए दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये सिर्फ एक अट्ठाईस करोड़ के मार्केट कैप की कंपनी है, बहुत छोटी कंपनी है। अगर आप ये सोच रहे होंगे कि ये कंपनी 28 करोड़ की मार्केट कैप जिसका है वो 20 करोड़ का प्रॉफिट दे देगी या 10 करोड़ का प्रॉफिट दे देगी, तो ये चीज़ें पॉसिबल नहीं होती। ये पेनी स्टॉक्स हैं, बड़े छोटे स्टॉक हैं, सस्ते स्टॉक हैं। इन स्टॉक्स का तो अगर ये पॉजिटिव में प्रॉफिट जनरेट कर रहे हैं, यही चीज़ सोने पे सुहागा होती है। और दूसरा, ये जो कंपनी है ऑलमोस्ट डेब्ट फ्री है, ये भी बड़ा पॉजिटिव फैक्टर है। अब मैं आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाऊं तो प्रमोटर 6.36 और पब्लिक इसमें 93.64% की होल्डिंग है। अब मैं आपको इस कंपनी की बैलेंस शीट दिखा देता हूं। कंपनी के सबसे पहले एज यूजुअल मैं रिजर्व्स की बात करूं तो कंपनी के पास मार्च 17 में 0.93% के रिजर्व करोड़ के रिजर्व्स थे, देन 0.97, देन 1 करोड़, देन 1.03 करोड़ और अभी 1.08 करोड़। मीन्स धीरे धीरे ही सही कंपनी के जो रिजर्व्स हैं वो लगातार बढ़ रहे हैं। कर्ज आप देख सकते हैं, पहले 0.43 करोड़ होता था, अभी कंपनी के पास लॉन्ग टर्म में सिर्फ 0.32 करोड़ का ही कर्ज अवेलेबल है। शॉर्ट टर्म में आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया, एक रुपये का भी कर्ज कंपनी के पास नहीं है। एसेट्स जो अभी कंपनी के पास और कैश अवेलेबल है, तो कैश कंपनी के पास 0.08 करोड़ का है। वहीं अगर मैं कंपनी के एसेट्स आप देख सकते हैं 62.22 करोड़ के कंपनी के एसेट्स हैं। तो ओवरऑल अगर मैं बात करूं, जैसे हमने इस मीन्स अभी तक मैंने आपको कंपनी का जो प्रॉफिट और लॉस है उसकी शीट दिखाई, शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाया, कंपनी की बैलेंस शीट दिखाई, तो इन सभी से जो कंपनी है वो ओके ओके ही हमें नज़र आ रही है। छः महीने में निवेशकों का पैसा दुगना हो चुका है। देखिए जिस हिसाब से ये एक छोटी कंपनी है मीन्स, तो इसमें जो इन्वेस्टमेंट है वो तो देखिए रिस्की रहेगी, मैं पहले ही बोल देता हूँ, क्योंकि ये जो स्टॉक होते हैं बड़ी ये माइक्रो से भी माइक्रो कैप ये कंपनीज होती हैं, अगर ये चढ़ गए तो ये इतना भागते हैं कि आपका जो पैसा है वो पता नहीं हज़ारों मल्टीपल टाइम्स ये इतने गुना कर देते हैं और डूब भी सकता है। तो इसमें जो आप इन्वेस्ट करोगे, अगर आप मीन्स ये छोटा प्राइस है, अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप प्लीज़ उतना ही इन्वेस्ट करें जितना आपकी रिस्क टेकिंग एबिलिटी है। आप ये ना सोचें कि अब मैं इसमें एक लाख रुपए लगा दूं या दो लाख लगा दूं, ऐसा बिल्कुल भी ना सोचें। आप अपने रिस्क से हिसाब से इसमें इन्वेस्ट करें। आप इतना इन्वेस्ट करें कि अगर आपका वो कल जीरो भी हो जाए तो आपको उससे कोई फ़र्क ना पड़े। नो डाउट कंपनी ठीक परफॉर्मेंस कर रही है, मैं ज़्यादा अच्छी तो नहीं कहूँगा, ठीक है, जैसे जिस हिसाब की छोटी कंपनी है उस हिसाब से प्रॉफिट। सबसे अच्छी बात क्या है, लगातार पिछले पाँच साल का हमने डाटा देखा, लगातार कंपनी हर क्वार्टर में ईयरली वाइज प्रॉफिट जनरेट कर रही है। प्रॉफिट हालांकि फ्लक्चुएशन मैनर में है, ऊपर नीचे चलता रहता है, लेकिन प्रॉफिट जनरेट कर रही है।
दूसरी बात क्या है, शॉर्ट टर्म में कंपनी के ऊपर कर्ज नहीं है, कंपनी के रिजर्व्स धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। लॉन्ग टर्म में थोड़ा सा 0.3 करोड़ का कर्ज है, वो पहले 0.4 होता था, अब उसको घटा के 0.3 कर दिया गया है। तो ओवरऑल अगर देखें तो कंपनी ठीक ठाक नज़र आ रही है। और चौवन पैसे क्या कीमत होती है आप सभी को पता है, मीन्स आप एक रुपये में लगभग दो शेयर इसके उठा सकते हो। तो अपने रिस्क के हिसाब से आप इसमें बाय करके चल सकते हो। इन फ्यूचर ये आपको अच्छे खासे रिटर्न्स कमा कर दे सकती है। तो दोस्तों ये हमारी जो ये पेनी स्टॉक्स की सीरीज है उसका ये आज का स्टॉक था जो मैं आपके लिए एक डेप्ट फ्री और एक प्रॉफिटेबल छोटी कंपनी Penny Stock लेकर आया था। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पर ये लिस्टेड है, एनएसई पर ये लिस्टेड नहीं है। तो आप भी अपनी कमेंट सेक्शन में इस वीडियो को लेकर राय जरूर देना, इस कंपनी के बारे में अपनी राय जरूर देना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।